आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ veg soup recipe. इसके लिए पैन में मैंने एक चम्मच बटर लिया है और इस बटर को थोड़ा सा पिघलने देते हैं। जैसे ये थोड़ा सा पिघल जाएगा ना, इसमें बारीक कटी हुई प्याज ले लेंगे और इसको भी हल्का सा भून लेंगे। और जैसे ये थोड़ा सा भून जाएगा, इसमें हम बारीक कटी हुई अदरक और बारीक कटी हुई लहसुन को भी डाल देंगे। तो आज की जो ये सूप है ना, बहुत हेल्दी सूप है और बनाने में बहुत ही आसान है। सिर्फ तीन से चार मिनट लगता है इस सूप को बनाने में। तो ये मैंने बारीक कटी हुई अदरक और बारीक कटी हुई लहसुन भी डाल दिया है और इसके साथ में हम डाल देंगे बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, बारीक कटी हुई गाजर और थोड़े से शिमला मिर्च। तो सब्ज़ी आप अपने पसंद अनुसार ले सकते हैं। इसको भी भून लेंगे अच्छे से बटर के साथ में। और जैसे ही ये हल्का सा भून जाएगा, हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो ये देखिए हमारा जो सब्ज़ी है ना, हल्का सा भून गया है। इसको ज़्यादा टाइम के लिए भूनना नहीं है और इसमें गुनगुना गर्म पानी डाल देंगे। इससे क्या है, जल्दी से हमारा सूप बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास गर्म पानी लिया है, गुनगुना गर्म पानी, और इसको थोड़ा सा हम उबलने देंगे। तो ये देखिए इसमें एक उबाल आ गई है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लावर। तो कॉर्नफ्लावर जो है इसको मैंने घोल बनाकर तैयार करके रखा था, वो हम डाल देंगे। तो कॉर्नफ्लावर का घोल आप पहले से ही बनाकर रख लें और इसमें कॉर्नफ्लावर का घोल मैंने डाल दिया है। और अभी हमारा जो ये सूप है ना, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा ही लगेगा। और इसमें थोड़ा सा डाल देंगे काली मिर्च पाउडर। तो काली काली मिर्च पाउडर जो है वो ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। तो इसमें मैंने काली मिर्च पाउडर बस थोड़ा सा ही लिया है स्वाद अनुसार। और अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच से कम नमक। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। और इसको और एक मिनट के लिए हम पका लेंगे। और ये देखिए हमारा जो सूप है बनकर तैयार हो गया है। तो अभी हम इस सूप को निकाल लेंगे। तो आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ये देखिए हमारा veg soup बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो प्लीज़ अगर रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। तो मिलते हैं और एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।